नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आपका स्वागत है। World War की दिशा तो निर्धारित हो चुकी है। ये 2019 में ही डिसाइड हो गया था कि 2020 एंड 2021 की बिगनिंग में पूरा वर्ल्ड जो है ना एक बार फिर World War की तरफ जाएगा, जो कि प्रथम और द्वितीय World War की याद दिलाएंगे। पहले जो दो वॉर हुए थे वो दरअसल यूरोप से शुरुआत हुई थी, उनका यूरोप से संबंध था। और आप ये देखिए कि उनका अंत जाके कहाँ हुआ, जापान में हुआ। जापान में दो बम गिराए गए। जैसे हम कहते हैं ना कि 1965 का वॉर जब हुआ तो उसकी हमको क्या नुकसान हुआ। 1965 का वार हम जीते हुए थे, हमें अच्छी तरह याद है, हमने बहुत से लिटरेचरों को पढ़ा है, रिसर्च किया है कि भारत के प्रधानमंत्री उस समय लाल बहादुर शास्त्री थे। उनके ऊपर पता नहीं किनका दबाव आया और वो ताशकंद समझौता हुआ, लेकिन वो वॉर हमारा जीता हुआ था और हमारी सेना कराची और लाहौर तक थी। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि जैसे वॉर का अंत होता है ना, तो ये वॉर का जो अंत था शास्त्री जी के मृत्यु के साथ हुआ। षड्यंत्र। किसी वीडियो में लाल बहादुर शास्त्री के बारे में आपसे चर्चा करूंगा और आपको बताऊंगा कि उनके साथ क्या हुआ था और मरने से पहले उन्होंने किससे बात किया और क्या-क्या सब बातें हुई। तो षड्यंत्र का दौर शुरू हो चुका है, biological war अपने चरम पे है। तो मैंने रिसर्च किया, चूँकि मैं कह रहा हूँ कि भाई ये वॉर जो है उसमें ये हमारा एरिया इन्वॉल्व हो रहा है इस बार। तो हमने 1947 की कुंडली देखी, क्योंकि उन-, 1947 में वॉर हुआ था, Pakistan ने हम पे अटैक किया था। फिर 1962 का वॉर हुआ, 1965 का वॉर हुआ, 1971 का वॉर हुआ, 1991 का वॉर हुआ जिसको हम गल्फ वॉर बोलते हैं। 1999 में कारगिल हुआ, 2001 में फिर एक वॉर हुआ और इसके बाद, अ, जो पुलवामा हुआ 2019 में। तो ये जो हम ईयर की बात कर रहे हैं, तो ईयर की बात कर रहे हैं जब 1947 में भारत Pakistan, हम 62 में जाते हैं तो China का वॉर, 65 में फिर Pakistan का वॉर। तो ये जो जितने भी वॉर हुए इन वॉरों में हमने इन कंट्रीज़ की कुंडलियाँ देखी और कुंडलियों में उन हाउसेस को देखा, और इसके बाद यहाँ से हमने 2019 से कैलकुलेशन करना शुरू किया। आपको ध्यान होगा 2019 की, की जो कुंडली है हमारी नव वर्ष की, वहाँ पे क्लियर कट है कि एक बी-, बीमारी पूरे विश्व में आने वाली है और 2020 तक वो फैल गई। और 2020 का साल हमेशा याद किया जाएगा लॉकडाउन का ईयर। और अभी भी लॉकडाउन कहीं ना कहीं कोई ना कोई लॉकडाउन चल रहा है, क्योंकि कोरोना का असर अभी 2021 में रहेगा। कोरोना के साथ हमको जीना सीखना है और 2021 ख़त्म होने के पहले कोरोना भी ख़त्म हो जाएगा। ये नेचर की मार होती है और कहते हैं ना कि ग्रह जो होते हैं वो अपना रोल प्ले करते हैं। और एक कहावत है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, तो यहाँ पे जो विनाश काले विपरीत बुद्धि है वो चाइना की है। मैंने अपने कई वीडियो में बताया कि चाइना ने पहले पूरे वर्ल्ड के मार्केट को कैप्चर किया। जब मार्केट पूरा कैप्चर हो गया तो उनके मन में एक ये थी कि अब हम पूरे वर्ल्ड को रूल करें, और इसमें कुछ कंट्रियों ने उनको सपोर्ट किया और कुछ कंट्रियों ने इनडायरेक्टली सपोर्ट किया, कुछ डायरेक्ट कुछ इनडायरेक्ट, और वो अभी भी चल रहा है। बीच में खबर और आई थी कि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कैसे प्रूफ हो रहा है कि चाइना कैसे आगे बढ़ रहा है, कि चाइना ने अमेरिकन बॉर्डर में काफ़ी हैवी कंस्ट्रक्शन करना शुरू किया। कनाडा, कनाडा उसका पसंदीदा कंट्री है, तो कनाडा के अंदर घुसना है, इसलिए वहाँ पर उसने कंस्ट्रक्शन शुरू किया लैंड लेके। तो लोगों के दिमाग में आई कि कंस्ट्रक्शन किस चीज़ का हो रहा है, लैंड कैसे मिली, किससे ली, ये एक रिसर्च का विषय है। World War तो मान रहे हैं लोग, बाकी ये केमिकल, ये biological war है, लेकिन वो पूछे वेपन्स में कन्वर्ट होगा कि नहीं होगा, ये लोगों के मन में बहुत जिज्ञासा है जानने की। किसी भी प्रकार का युद्ध जो होता है उससे जनहानि होती है, नुकसान होता है, और उसके बाद मुल्क को उठने में सालों लग जाते हैं। तो आइए मैं आपको अपनी एक भविष्यवाणी दे रहा हूँ और प्रार्थना करूँगा कि ये सही ना हो, लेकिन जो परिस्थितियाँ हैं अभी तक की मुंडेन astrology के हिसाब से जितनी भी भविष्यवाणियाँ की गई हैं वो एक्यूरेट रही हैं। चाइना बॉर्डर में जो कुछ हुआ वो बिल्कुल एक्यूरेट था, Pakistan में जो हो रहा वो बिल्कुल एक्यूरेट है। तो ये World War डिले क्यों हो गया? तो दरअसल मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि अमेरिका का चुनाव आ गया, अमेरिका का जो नया राष्ट्रपति आएगा वहाँ से स्थिति बहुत साफ हो जाएगी। और मैंने प्रिडिक्ट किया हुआ है कि ट्रंप दोबारा आएंगे, क्योंकि उनका एक बड़ा मेजर रोल है इस पूरी लड़ाई में। ये लड़ाई जो है दरअसल World War 3 है, जो कि वर्चस्व की लड़ाई है। एक ज़माने में अमेरिका और रसिया में टसल होती थी, जिसका एंड हुआ जाके रसिया के टुकड़े होके। तो कहीं ना कहीं रसिया के मन में भी ये चीज़ है कि अमेरिका ने हमारे टुकड़े करवाए। रसिया की अपनी मजबूरी है, वो nuclear power संपन्न है, सैन्य बल से संपन्न है, उनकी अपनी मजबूरी है कि उनके यहाँ खेती नहीं होती, उस पॉइंट पे लेके वो कमज़ोर हो गए। और यहाँ उनको सपोर्ट है चाइना का। हम लोगों ने भी रसिया को काफ़ी खाद्यान्न सप्लाई किए हैं। मार्च 2020 में लॉकडाउन शुरू हुआ। क्यों हुआ लॉकडाउन? क्योंकि 8 बार ग्रहों ने, फिर से सुनिएगा, 8 बार ग्रहों ने बहुत ही क्लोजली या तो साथ बैठ रहे हैं या साथ चल रहे हैं या रेट्रोग्रेड हो रहे हैं, लेकिन 8 बार ग्रहों ने 20 मार्च से लेके आज अपना एक मायाजाल फैलाया। जैसे बच्चे खेलते हैं तो सब खिलौनों को फैला लेते हैं, तो ग्रहों ने अपना एक मायाजाल फैलाया। 14 नवंबर 2020 और 30 नवंबर 2020 को ग्रहण है। तो 14 को सूर्य ग्रहण है और 30 नवंबर को चंद्र ग्रहण है। मुंडेन astrology में ग्रहण का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। हम यदि महाभारत काल में जाएं, यदि हम रामायण को बड़े ध्यान से देखें तो राम का वनवास, महाभारत का युद्ध होना, इन सब के पहले ग्रहण का। तो सवाल ये है कि साहब इतना सब कुछ तो हो गया, तो वॉर का क्या स्थिति लगती है आपको? अप्रैल 2021, अप्रैल 2021, 8 अप्रैल से लेके और 20 अप्रैल का बीच का समय, आपको ध्यान होगा मैंने यहाँ पे एक, एक वीडियो में बोला हुआ है कि दिल्ली में एक अर्थक्वेक आ सकता है, कुछ भूकंप का भी मैंने इशारा किया हुआ है, तो यहाँ उससे भी संबंध है। ये मेरी पहली प्रिडिक्शन है। यूएस के चुनाव हो जाएंगे और इसके बाद अप्रैल से दो हज़ार, अप्रैल 2021 का जो महीना होगा वो अच्छा नहीं होगा। शनि, गुरु और प्लूटो, इनका मकर राशि में जब ये बिल्कुल क्लोज डिग्री में आ जाएंगे आपस में, और राहु और केतु वृष और वृश्चिक में, ये कॉम्बिनेशन बनेगा। और मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूं कि यहीं पे रहस्य है, इसलिए अप्रैल का महीना बहुत संभल के काटने वाला है। मैंने एक वीडियो में बताया है कि थर्ड World War जो होगा उसमें Pakistan, China और भारत, ये बॉर्डर यहाँ से शुरू होगा और उसके लक्षण दिख रहे हैं। सरकार भी इस चीज़ को मानती है, सरकार के बहुत से लोग मुझसे संपर्क में, में हैं, वो कहते हैं कि हाँ प्रॉब्लम्स हैं। ये इस देश का सौभाग्य है कि यहाँ पे एक सशक्त प्राइम मिनिस्टर है, एक सक्षम शक्तिशाली योगी और शिव भक्त, इसका बहुत महत्व होता है। थर्ड World War में जो कंट्री डायरेक्ट इन्वॉल्व हो रही हैं उसमें Bharat, Pakistan, China, Nepal, Russia, USA, France और ईरान, ये आठ कंट्री तो डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं। ये अपनी ताकत, अपने बाहुबल के हिसाब से ये इन्वॉल्व होंगे। कुछ तटस्थ होंगे, कुछ, कुछ डायरेक्ट, कुछ इनडायरेक्ट, कहीं ना कहीं से इनका इन्वॉल्वमेंट रहेगा। और ये मुंडेन astrology के हिसाब से क्लियर हो रहा है। हम यदि इन आठ देशों की कुंडली पे जाएं तो भारत की कुंडली का जो लग्न है वो वृष लग्न है, मैंने कई वीडियो में बताया। Pakistan का जो लग्न है वो मेष लग्न की कुंडली है। China का जो है वो मकर लग्न की कुंडली है। नेपाल की भी मकर लग्न की कुंडली है। रसिया की कन्या लग्न की कुंडली है। अमेरिका की सिंह लग्न की कुंडली है। फ्रांस की मीन लग्न की कुंडली है और ईरान की कर्क लग्न की कुंडली है। तो हम यदि देखें तो जो मेन मुद्दे की बात निकलती है कि वृष लग्न और वृश्चिक, कर्क लग्न और मकर लग्न, कन्या लग्न और मीन लग्न, ये जो एक्सेस होता है ये बताता है कि यहाँ से लड़ाई का कामधाम शुरू हो जाएगा। अभी स्टार्टिंग में अमेरिका इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ट्रंप का आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वॉर में उनका होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि सत्ता यदि परिवर्तन होती है ना तो फिर वॉर का सिनारियो चेंज हो जाएगा। इसलिए ट्रंप का आना ज़रूरी है, वो आ रहे हैं और उनका एक मेजर रोल है। अमेरिका और रसिया का इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन उसके पहले ये वॉर शुरू होगा। और तटस्थ रूप में, तटस्थ रूप में मैं आपको बताना चाहता हूँ, ऑस्ट्रेलिया, इजराइल और जापान, ये कंट्रियां भारत को सपोर्ट करेंगी। कई मुस्लिम कंट्रियों का भी भारत को सपोर्ट मिलेगा। इस World War में इसमें कोई दो राय नहीं है कि Pakistan कंट्री रहेगा या नहीं रहेगा, मैं उस पर नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन जो सबसे ज़्यादा नुकसान होगा वो Pakistan का होगा। बल्कि मैं एक आज इस वीडियो के माध्यम से एक बात और कहना चाहता हूँ कि मुझे डर है कि जब ये World War 3 होगा तो जो Pakistan का जो क्लोजेस्ट फ्रेंड है China, मुझे लगता है कहीं ऐसा ना हो कि China ही Pakistan को साइड में कर दे, कोई भरोसा नहीं है। यूज एंड थ्रो। अप्रैल 2021 से ये शुरू होगा। 2022-21 के अंत 2022 में कंट्रियों का इन्वॉल्व होगा। ये कितने दिन वॉर चलेगा, क्योंकि कई वॉर चले हैं 2 साल, 3 साल, 4 साल तक चलते हैं। ये कितना लंबा चलेगा वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। वहाँ पे मैं आपको Dates बताऊंगा कब अमेरिका इन्वॉल्व होगा, कहाँ से इन्वॉल्व होगा, रसिया कहाँ से इन्वॉल्व होगा। लेकिन थर्ड World War जो है वो भारत की देवभूमि से ही होगा और फोर्सफुली जो हमारे ऊपर अटैक होगा वो China से होगा। दिसंबर 25 के बाद, अभी मैंने आपको बोला है अप्रैल 2021 की तारीख बताई है, लेकिन China जो पहला अटैक करेगा भारत पे वो होगा दिसंबर 2020। 25 से 27 दिसंबर के बीच से ये योग शुरू होता है और फरवरी 2021। तो कहने का मतलब ये हो गया कि दिसंबर से अप्रैल तक का जो Period होगा ये बहुत टसल भरा होगा। World War में जो कन्वर्ट होगा वो मैंने अप्रैल बताया है, लेकिन स्टार्टिंग जो होगी वो 2020 दिसंबर से क्रिसमस के बाद मंगल मेष में पहुंच जाएगा और यहां से कहानी शुरू हो जाएगी। मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि ये जो थर्ड World War जब होगा तो इसमें मैंने कंट्रियों के नाम आपको ले लिए हैं। इन कंट्रियों की क्या स्थिति होगी, इन कंट्रियों को कितना जन धन हानि होगी, कितना उनको नुकसान होगा, मैं हर कंट्री के ऊपर एक वीडियो, एक सीरीज शुरू करूंगा और ये बताऊंगा कि कहाँ कहाँ क्या डैमेज होगा। मुझसे अक्सर पूछते हैं लोग कि हम प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, तो मैं उनसे बोलता हूँ कहीं एक ज़मीन का टुकड़ा लीजिए जहाँ आसपास पानी हो, आसपास आपको सब्जी भाजी पैदा कर सकें और रह सकें। मैं कभी नहीं बोलता हूँ कि आप फ्लैटों पे जाएं। ये astrology की एक एडवाइस है। एक वीडियो मैंने बोला था कि मोदी जी जो हैं वो कृषि प्रधान देश बनाएंगे, क्योंकि हमारी जो वो है इकोनॉमी जो है वो एग्रीकल्चर बेस्ड है। वही हुआ पिछले छः महीने में। आप देखिए जितना कुछ भी हो रहा है वो कृषि के लिए हो रहा है। तो मैं अपने दोस्तों से अपील करूंगा कि यदि उनको इन्वेस्ट करना है तो वो एग्रीकल्चर लैंड पे जाएं, खेती की तरफ जाएं, वहाँ से उनको खुद को भी सुकून मिलेगा और बड़े शहरों से जब वो हटेंगे तो अपनी जान भी बचा पाएंगे। आपके जो भी सवाल हों आप मुझको पूछिए, हर सवालों का जवाब दिया जाएगा, लेकिन एक मर्यादित रूप से सवाल आए, मुझे बड़ी खुशी होगी। मैं उनका नाम लेके वीडियो बनाऊंगा और अपील करूंगा। ये मेरी पहली अपील है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्योतिष का आनंद लीजिए, रिसर्च बेस्ड, कोई गॉसिप नहीं। आप लोगों की ब्लेसिंग से ही है, आप इसको एंजॉय कीजिए। नमस्कार।